Hello everyone, welcome back my channel IGNOU वाला। फ्रेंड्स, जैसा कि आप पीछे देख ही सकते हैं, आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं M P A double zero two. M A वाले स्टूडेंट्स का ये सब्जेक्ट कोड है M P A double zero two. तो चलिए आज इस क्लास में हम M P A double zero two के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी कि हमारी बुक में जितनी भी यूनिट है हम आज उन सारी यूनिट पर डिस्कस करने वाले हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं। तो क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये जो सब्जेक्ट है M P A double zero two बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है और इजी के साथ साथ अगर आप इस क्लास को एक बार केयरफुली देख लेते हैं तो ये सब्जेक्ट आपके लिए और भी ज़्यादा केयरफुली होने वाला है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं, क्लास के लास्ट तक बने रहें और क्लास को समझने की, सीखने की कोशिश करें। चलिए, जैसे कि यहाँ पर हमें यूनिट्स दी हुई है मैंने आपको, ठीक है। पहले हम इन यूनिट्स को डिस्कस कर लेते हैं, मेन मेन टॉपिक हम इस यूनिट के डिस्कस करते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं ये यूनिट भी हमारी इतनी इजी है, इतनी इजी है कि आप बहुत ही इजी तरीके से इनके आंसर्स को बना के कर सकते हैं। क्वेश्चन कुछ भी पूछ लिया जाए, बस एक बार टॉपिक समझ लो, फिर उसमें से कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट यूनिट हमारी यहाँ पर दी हुई है, मानव निर्मित आपदाओं को समझना। मानव निर्मित आपदाओं, मानव निर्मित आपदाओं समझ रहे हो ना आप, मानव द्वारा की गई आपदाएं जितनी भी होती हैं। ये क्वेश्चन मैं आपको आगे डिस्कस करूंगी क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में हर साल आपसे ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है नाभिकीय आपदाएं, ये हमारी यूनिट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है रासायनिक, जो जो यूनिट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है और जिन यूनिट्स में से हर साल क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैं वही यूनिट आपको कराऊंगी, then उनके क्वेश्चन आंसर कराऊंगी, ठीक है। रासायनिक आपदाएं, जितनी भी केमिकल से होने वाले डिजास्टर हैं वही उन्हें हम क्या बोलते हैं, रासायनिक आपदाएं। किस तरीके से होती है, क्या होती है, आगे बात करेंगे। जैविक आपदाएं इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है हमारा। नेक्स्ट है भवन में आग लग जाना, ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये यूनिट हमारी इंपॉर्टेंट है। इस यूनिट में से एक क्वेश्चन जरूर आपसे पूछा जाता है, क्लियर। भवन में आग लग जाना, देखो वर्ड ही इतनी इजी तरीके से बताए हुए हैं कि इस वर्ड से ही समझ रहे हैं कि भवन में आग लग जाना। सबसे पहले तो ये बताना है ये कौन सी आपदा है और फिर उसके बाद बताना है कि किस तरीके से होती है, इसको निपटाने के क्या क्या तरीके हैं, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना होगा, ठीक है। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन इसमें बात करूं कि भवन में आग लग जाना, तो सबसे पहली बात दो ही प्रकार की आपदाएं होती है, या तो मानव निर्मित आपदाएं होती हैं, कौन सी होती है, या तो होंगी मानव निर्मित आपदाएं या फिर होंगी प्राकृतिक आपदाएं। क्लियर, दो ही तरह की आपदाएं होती हैं, मानव निर्मित आपदाएं और प्राकृतिक आपदाएं।
ठीक है, अब मैं यहाँ पर बात करूं कि मानव निर्मित आपदाएं जिन जो मानव के द्वारा ही की जाती है, और प्राकृतिक जो मानव का जिसमें कोई रोल नहीं होता है, प्राकृतिक की तरफ से ही आपदाएं दी जाती है। अब मैं यहाँ पर देखूं कि भवन में आग लग जाना, ये कोई प्राकृतिक तो है नहीं, ऐसा तो नहीं है भवन में किसी भी फ्लैट में, बिल्डिंग में आग लग जाती है तो वो अपने आप ही लग जाती है। कहीं ना कहीं मानव द्वारा कुछ ना कुछ लापरवाही, कुछ ना कुछ गलती की होती है, जिस कारण इतना बड़ा संकट देखने के लिए मिलता है। तो ये अगर मैं आपदा की बात करूं तो ये हमारी कौन सी आपदा हो जाती है? मानव निर्मित आपदा। कौन सी? मानव निर्मित आपदा। ठीक है, भवन में आग लग जाना, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो मानव द्वारा ही गलत प्रोसीजर किया होगा, सिलेंडर का फट जाना, ठीक है, गैस को खुला छोड़ देना, इस तरीके से होता है ना। औद्योगिकरणों में भी ये आपदा हमें देखने के लिए मिलती है, औद्योगिकरणों में आग लग जाना, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में आग लग जाना, तो हमारी मानव निर्मित आपदाएं होती है। इसको सुलझाने की अगर हम बात करें तो हमें इसके पहले से ही विचार करके चलने चाहिए, हमें अपनी लापरवाही पर थोड़ा सा कंट्रोल करना चाहिए। ठीक है, मानव को अपनी लापरवाही को कंट्रोल करना चाहिए, जिससे वो इस एक बहुत ही बड़े संकट से बच सकता है। नेक्स्ट है कोयले में आग लग जाना। कोयले में आग लग जाना ये भी क्या है, एक इसको हम प्राकृतिक भी कह सकते हैं, मानव निर्मित भी कह सकते हैं। प्राकृतिक हमारी इसलिए हो सकती है क्योंकि कोयला क्या है, एक बहुत ही ज़्यादा ज्वलनशील पदार्थ है, ये बहुत जल्दी क्या करता है, आग पकड़ लेता है, जिस कारण हम इसको प्राकृतिक आपदा भी कह सकते हैं। लेकिन हम इसको मानव निर्मित भी कह सकते हैं। कहीं ना कहीं कोयले की फैक्ट्री में मानव द्वारा भी आग लगाई जा सकती है। अब ऐसा नहीं है कि मानव जानबूझ के लगाएगा, कहीं ना कहीं मानव भी कुछ ना कुछ लापरवाही कर देता है, जिस कारण एक तो कोयला क्या है, बहुत ज़्यादा ज्वलनशील पदार्थ है ही, और जिस और थोड़ा बहुत क्या हो जाता है, मानव अपनी लापरवाही कर देता है, ठीक है, जिस कारण यहाँ पर आग लगने के चांसेस हो जाते हैं। तो ये यूनिट भी हमारी थोड़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है, ये हमारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं बनती है। नेक्स्ट बन जाती है तेल में आग लग जाना, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जितने भी केमिकल तेल वगैरह होते हैं इनों में आग लग जाना। और सबसे बड़ी गलती मानव क्या करता है, एक तो आग लग गई है, ऊपर से पानी डालने की कोशिश, पानी कभी भी नहीं डालना चाहिए नॉर्मल आग में। मैं एक नॉर्मल आग की बात बता रही हूँ, अगर आपके घरों में भी कभी तेलों में आग लग जाती है, तेल में आग कैसे, अगर गैस पे रखे हुआ है, ठीक है, तो उस पर आग लग गई है, तो हम ज़्यादातर क्या करते हैं, जल्दी से पानी डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमें नॉर्मल पानी का यूज़ नहीं करना चाहिए, झाग युक्त पानी का यूज़ करना चाहिए तेल की आग बुझाने के लिए, क्योंकि झाग युक्त पानी जो होता है जब वो तेल की आग पर डलता है तो वो तेल को ऊपर नहीं आने देता है, जिस कारण आग वहीं की वहीं रुक जाती है। तो ये यूनिट में से एक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, कि तेल में आग लग जाना कौन सी आपदा है, इससे आप क्या समझ सकते क्या समझते हैं, या फिर इससे बचने के उपाय। देखिए मानव निर्मित आपदाएं जितनी भी होती है कहीं ना कहीं इनको सुलझाने के एक ही तरीका होता है कि मानव की सबसे बड़ी लापरवाही, मानव ना चाहते हुए भी कहीं ना कहीं लापरवाही कर ही देता है, जिस कारण इतनी सारी संकटों का, इतनी सारी परेशानियों का हमें सामना करना पड़ जाता है। क्लियर, यहाँ तक यूनिट क्लियर हुई। बहुत ही ईजी यूनिट है, आप भी यूनिट्स को देखकर समझ सकते हैं, और सबसे अच्छी बात है कि इनको बना बना कर आप इजीली लिख सकते हैं, बस आपको एक दो हिंट पता होने चाहिए, फिर आप इजीली बना बना के लिख सकते हैं, है ना। नेक्स्ट आ जाते हैं वायु प्रदूषण।
देखिए वायु प्रदूषण कितना इजी है। वायु प्रदूषण क्या होता है, हवा में बहुत ज़्यादा गंदे गंदे जहरीले पदार्थों का मिल जाना वायु में, फैक्ट्रियों से गंदे गंदे धुएं निकलना, है ना, ऐसे ही होता है ना, फैक्ट्रियों में औद्योगिकरणों से केमिकलों के धुएं निकलना और ये जितने भी वाहन होते हैं इनका पॉल्यूशन होना, ये सब क्या करते हैं, कहीं ना कहीं वायु प्रदूषण को ही तो जन्म देते हैं, जिससे क्या होता है, मानव को, पर्यावरण को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ जाता है। वायु प्रदूषण में काफ़ी जहरीली गंदी गंदी जहरीले पदार्थ मिले होते हैं जो वायु के कणों में मिक्स होते हैं और वो हम सांस के दौरान ही उनको अंदर ले लेते हैं, जिससे हमें सबसे बड़ी दिक्कत तो सांस की दिक्कत बन जाती है। ठीक है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा बनती है वायु प्रदूषण से, सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है। हुआ था ना अभी कुछ अभी हमने दिवाली के बाद इतना ज़्यादा पॉल्यूशन हो गया था, वायु प्रदूषण इतना ज़्यादा हो गया था कि गवर्नमेंट ने <clears throat> इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया था, बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया था, क्योंकि सीरियस वाली बात भी थी। गवर्नमेंट स्कूलों की छुट्टियां भी कर दी गई थी ताकि इससे कोई प्रॉब्लम ना हो, अपने घरों में सेफ रहें। तो हमें ऐसा कोई इतने ज़्यादा भी ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिससे हमारी हमारे ही वजह से और हमें ही प्रॉब्लम वाली बातें देखनी पड़े, है ना। नेक्स्ट है जल प्रदूषण। जल प्रदूषण में क्या जाता है, वायु प्रदूषण बहुत ईजी है, आप बना के कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है हमारा जल प्रदूषण। ये हमारा वायु प्रदूषण की भी यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और जल प्रदूषण की यूनिट भी हमारी इंपॉर्टेंट हो जाती है। जल प्रदूषण, जल प्रदूषण सबसे ज़्यादा हम अपने घरों से जो गंदे गंदा पानी निकालते हैं, है ना, ऐसी करते हैं ना, क्या कर देते हैं, गीला गीला कूड़ा या फिर सूखा कूड़ा सभी एक ही जगह मिक्स कर देते हैं, या फिर उनमें से निकलने वाला गंदा पानी सब नालियों में जाता है, जिससे जल प्रदूषण होता है। और कल कारखानों से निकलने वाला, फैक्ट्रियों से निकलने वाला ये गंदा पानी क्या है, क्या कर रहा है, जल प्रदूषण, जल को क्या कर रहा है, ये प्रदूषित कर रहा है, जिससे जल प्रदूषण होता है। और उसी पानी को फिर क्या करता है, कितना भी हम प्योरीफाई उसको कर ले, लेकिन कहीं ना कहीं हमें इस जल प्रदूषण, जल को प्रदूषित होने का हमें ही सामना करना पड़ता है, है ना। कोई और तो करेगा नहीं भाई, प्राणी है तो हम ही करेंगे, तो कहीं ना कहीं इससे हमें ही फेस करना पड़ता है। नेक्स्ट आ जाता है वनोन्मूलन। ठीक है, ऐसी ऐसा होता है कि बड़े बड़े उद्योगों को, बड़े बड़ी कंपनियों को स्थापित करने के लिए अधिक मात्रा में पेड़ों को काटा जाता है। ठीक है, काट दिया गया, वनोन्मूलन कर दिया, पेड़ तो काट दिए गए। दूसरी बात, हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, ऑक्सीजन ले रहे हैं, तो उस कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड को कौन एब्जॉर्ब करेगा? जो पेड़ हमें ऑक्सीजन दे रहे हैं, हमें ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी? ब्रीथिंग प्रॉब्लम होगी नहीं होगी? Then उसके बाद हम अगर पेड़ों को जलाने का प्रोसेसर भी अगर किया जाता है, उससे भी हमें ही दिक्कत है, उससे भी मानव को ही दिक्कत है। उसमें भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, वायु प्रदूषित होगा। भाई वायु प्रदूषण होगा नहीं होगा जब हम वनोन्मूलन करेंगे, पेड़ों को जलाएंगे भारी मात्राओं में, तो उससे भी बहुत ज़्यादा वायु प्रदूषण होगा। तो ये भी कहीं ना कहीं हमारा इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट है औद्योगिकरण अपशिष्ट जल प्रदूषण। औद्योगिकरण से निकलने वाले गंदे अपशिष्ट जो कि क्या करते हैं, जल प्रदूषण करते हैं, उसके बारे में आपको बताना है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है सड़क दुर्घटना। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
वेरी इंपॉर्टेंट है, हर साल एग्जाम में पूछा गया है। सड़क दुर्घटना क्या है, ये किस तरह की आपदा है, सबसे बड़ी बात मानव निर्मित आपदा है, इससे बचने के क्या उपाय हैं, ये आपको इसमें डिस्कस करना है, ये मैं आपको आगे डिस्कस कराऊंगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ जाता है रेल दुर्घटना। रेल दुर्घटना, जितनी भी रेलों से दुर्घटनाएं होती हैं, क्या होती है, या तो ट्रेन पटरी से चेंज हो जाती है तो कितना बड़ा हादसा हो जाता है ना, और बहुत सारी बातें होती हैं रेल दुर्घटना में भी जो कि हमें मानव को बहुत ही बड़े संकट का सामना करना पड़ता है। इस क्वेश्चन को भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल एग्जाम में पूछा गया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में। नेक्स्ट आ जाता है विमान दुर्घटना। ये हमारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है, बट फिर भी कहीं ना कहीं कभी ना कभी क्वेश्चन पूछ ही लिया जाता है। विमान दुर्घटना छोटे नोट्स में पूछ लिया जाता है, विमान दुर्घटना क्या होती है, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आ जाता है समुद्री दुर्घटना। समुद्रों में किस तरह की दुर्घटनाएं होती हैं, कौन सी आपदा आई है, इस तरीके से पूछ लिया जाता है, इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर? तो ये थी हमारी यूनिट। आप इस यूनिट को देखकर ही समझ सकते हैं कि एग्जाम बहुत ईजी आने वाला, इतना कोई टफ नहीं है, सिंपल है। ये सारी ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम डेली बेसिस करते हैं, है ना। ऐसा तो नहीं है ना कि हम फर्स्ट टाइम किसी वर्ड को सुन रहे हैं कि ये क्या होता है, आपदा क्या होती है, मानव निर्मित क्या होता है, प्राकृतिक क्या होती है, ऐसा तो कुछ नहीं है ना। डेली हम इन वर्डों को अपने मुंह से निकालते हैं, डेली इन सबको देखते हैं हम, तो कहीं ना कहीं थोड़ा ईजी एग्जाम हो जाता है ये हमारा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपदाएं क्या है। सबसे पहले ऊपर हमें फर्स्ट यूनिट में हमें दिया था मानव निर्मित आपदाएं। चलिए हम देख लेते हैं कि आपदाएं क्या होती हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा बन जाता है आपदाएं क्या होती हैं, ठीक है, सबसे पहले यही बता लो। तो ऐसी कुछ घटनाएं जिनसे मानव को जान माल की हानि हो, वो सभी आपदाएं कहलाती हैं, ठीक है। अब ये आपदाएं जो होती हैं, ये आपदाएं कितने प्रकार की होती है, मैंने अभी आपको बताया था, एक प्राकृतिक होती है और एक मानव निर्मित होती है। प्राकृतिक जो कि नेचुरल है, जो कि खुद ब खुद हुई है, नेचुरल है। नेक्स्ट हो जाती है मानव निर्मित आपदाएं। अब देखिए मानव निर्मित आपदाएं तो मानव की लापरवाही के कारण हो जाती हैं, मानव खुद ब खुद इन्हें क्रिएट कर देता है। लेकिन ये प्राकृतिक आपदाएं भी जो होती है ना, ये भी कभी ना कभी पास्ट में मानव की की गई गलतियों के <coughs> सॉरी <coughs> कहीं ना कहीं मानव की ही गलतियां की हुई होती है पास्ट में, जो ये प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं प्राकृतिक आपदाएं कौन सी होती हैं। इनके उदाहरण के लिए ज्वालामुखी विस्फोट, ये भी कहीं ना कहीं पास्ट में मानव द्वारा की गई ही गलती होती है, जो कि ये ज्वालामुखी का विस्फोट होता है। भूकंप का आ जाना, बाढ़ का आ जाना, सूखा, चक्रवात और लास्ट है हमारा सुनामी। सुनामी तो इन्हें हम बोलते तो प्राकृतिक है, लेकिन कहीं ना कहीं इन्हें भी मानव द्वारा ही किया गया होता है। क्लियर। अब आ जाते हैं हम मानव निर्मित, ये हमारा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। मानव निर्मित, मानव निर्मित की एग्जाम एग्जाम्पल है भोपाल गैस रिसाव। याद है कितना ज्यादा क्या हुआ था, भोपाल गैस ट्रेजेडी कितनी ज्यादा हुई थी, इसमें कितने लोगों का नुकसान हुआ था, बहुत ज्यादा। इस तरीके से गैस रिसाव हो गई थी, तो कहीं ना कहीं सॉरी कहीं ना कहीं मानव द्वारा ही की गई गलतियां थी ये, है ना। तो नेक्स्ट हो जाता है लंदन धूम कोहरा और भूस्खलन, वैश्विक तापमान का बढ़ना और सड़क दुर्घटना का होना, ठीक है। सड़क दुर्घटना का सिंपल वे में देखें, जो कि हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट भी बनते हैं, सड़क दुर्घटना का बनना, ठीक है। और क्या बन जाता है, इमारत का गिरना, किसी भी इमारत का गिरना, ये भी तो एक बहुत बड़ी आपदा हो जाती है ना, इमारत का गिरना, इमारत का गिरना, कहीं पर आग लग जाना, ये भी तो मानव निर्मित ही है सारी, ठीक है। आग लग जाना, ये सब क्या है, मानव निर्मित आपदाएं हैं। चलिए आगे देख लेते हैं और इनके बारे में थोड़ा और डिस्कस करेंगे हम आगे। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ है, फोटो से आप देख सकते हैं, अकाल का पड़ जाना, ठीक है, रासायनिक और औद्योगिक <coughs> बिजली का गिर जाना, ठीक है, आंधी तूफान का आ जाना, बाढ़ आना, भूकंप आना, ये सब क्या है, प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदा है। आग का लग जाना, आग लग जाना मानव निर्मित है ना। बीमारियों का हो जाना, जैसा अभी लास्ट टाइम पे क्या चला था, कोरोना बीमारी चली थी, कितने ज्यादा लोगों का इसमें नुकसान हुआ था, कितने लोगों को अपनी जान भी देनी पड़ी थी इस बीमारी के अंदर, कितने परिवार मतलब बहुत ज्यादा अपसेट रहे थे ना, कितने परिवारों में से लोग चले गए थे लाइफ टाइम के लिए, हमेशा के लिए, मतलब खत्म हो गए। तो इस बीमारी ने कितने घरों को बिल्कुल खत्म कर दिया था। तो ये भी कहीं ना कहीं क्या थी, मानव निर्मित आपदा थी, मानव की लापरवाही से ही कहीं ना कहीं इस बीमारी को जगह मिली थी, ठीक है। आग का लग जाना, भूकंप, बाढ़ आ जाना, ये सब हमारी मानव निर्मित और प्राकृतिक आपदाएं हैं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन बन जाता है हमारा वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण तो आप जानते ही हैं, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया, कारखानों से निकलने वाला धुआं, ट्रैफिक से इतना ज्यादा क्या, ट्रैफिक से निकलने वाला धुआं, जहरीले गैसेस, ये सब क्या करते हैं, वायु प्रदूषण करते हैं। इसका एक सबसे बड़ा उदाहरण आ जाता है कोयले खदान में आग लग जाना, कोयले की खदान में आग लग जाना। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि कोयला क्या होता है, सबसे ज्यादा ज्वलनशील पदार्थ होता है, जिससे क्या होता है, जल्दी वो आग पकड़ लेता है, जिसके कारण क्या होता है, कोयला कोयले की वजह से क्या हो जाता है, कोयला खदान में जब आग लगती है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हो जाती है, मनुष्य को उसके स्वास्थ्य से रिलेटेड हृदय संबंधित बीमारियां बनने का डर रहता है। कौन सी बीमारियां? हृदय संबंधी, यानी कि हार्ट अटैक वाली दिक्कत सबसे ज्यादा बनती है, जिससे कि मृत्यु दर भी संभित है, संभावित है, यानी कि मृत्यु भी निश्चित हो सकती है इस बीमारी के अंतर्गत। तो सोचिए कितनी ज्यादा डेंजरस है ये, है ना। हार्ट अटैक, हार्ट अटैक तो आप जानते ही है, हार्ट अटैक में एक में बच गए, दो में बच गए, थर्ड हार्ट अटैक में तो बच ही नहीं पाते हैं ना। तो कहीं ना कहीं ये किस लिए होता है, ये वायु प्रदूषण, वायु जिससे हम ब्रीथिंग ले रहे हैं और ब्रीथिंग के साथ साथ वो गंदी जहरीली गैस पदार्थ वो सब क्या हमारी बॉडी में जा रहे हैं अंदर, जिस वजह से इतनी बड़ी बीमारी को फेसेस करना पड़ता है। और क्या होता है, सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, जैसे दमा की दिक्कत जैसे बोल देते हैं, है ना। वो दमा एक ऐसी शिकायत होती है, ऐसी दिक्कत होती है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आती है, ऐसा सुना होगा आपने। लेकिन वो कहीं ना कहीं जिससे भी स्टार्ट हुई है वो किस लिए होती है दमा, सब सांस की वजह से ही तो होती है। सांस में कहीं ना कहीं गंदे जहरीले पदार्थों के जाने की वजह से इस बीमारी को फेस करना पड़ता है। तो ये ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है वायु प्रदूषण का, ठीक है। तो देखिए अब आप सोच रहे होंगे कि वायु प्रदूषण हमें पता कैसे चलेगा। अब आपने सोचा होगा कि ये जो हमारी दिवाली के बाद गवर्नमेंट स्कूल ने छुट्टी की थी तो उन्हें कैसे पता चला भाई कि हमारी वायु में ज़्यादा ही प्रदूषण हो रहा है। तो देखिए वायु को नापने के लिए एक जो माप होता है, सूचकांक होता है, उसे बोलते हैं ए क्यू आई, ठीक है। उससे वायु को मापा जाता है, यानी कि कितनी वायु, कितना वायु ठीक है, कितना वायु प्रदूषण बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा है, किससे नापा जाता है, वो एक सूचकांक होता है ए क्यू आई, ठीक है। इस सूचकांक से ये पता चलता है कि अगर पैंतालीस है, ए क्यू आई पैंतालीस के समथिंग है, तो हमारा वायु ठीक है, हमारी वायु ठीक है, अभी प्रदूषित नहीं है। लेकिन तीन सौ से ऊपर का जो ए क्यू आई लेवल अगर बढ़ेगा तो ये हमारी वायु के लिए और हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्या होगा, खतरनाक साबित हो सकता है। तो ए क्यू आई सूचकांक जो होता है वो क्या करता है, वायु को मापने का काम करता है। क्लियर? तो यहाँ तक क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाता है। एक क्वेश्चन हमारा जो मैंने आपको यूनिट में बताया था, सड़क दुर्घटना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सड़क दुर्घटना क्या है, इससे बचने के क्या उपाय हैं, किस तरह मानव इन्हें खुद क्रिएट करता है। तो देखिए सड़क दुर्घटना जैसा कि आप देख ही सकते हैं बहुत ही ईजी वो है, ये बहुत ही ज़्यादा फेसेस करने वाली प्रॉब्लम है ये। आप सड़क से निकले, रोड से निकले, तो आप अगर लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं तो एक न एक एक्सीडेंट आपको रोड पे ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये क्या है, मानव की तो लापरवाही है, कोई ऐसा तो नहीं है प्राकृतिक अपने आप ही ऊपर से एक गाड़ी आई और उसने एक गाड़ी को दूसरी गाड़ी से ऐसे कर दिया, नहीं, ऐसा तो नहीं होता ना। मानव दोनों ही खुद ना, जो दोनों ही गाड़ियां चला रहे थे, ठीक है, चाहे वो इधर से आए इधर से आए, दोनों दोनों में से किसी एक की ना एक की तो गलती होगी ना। अगर इसने कंट्रोल किया होगा तो तो ये स्पीड में होगा, इस इधर गाड़ी वाला स्पीड में होगा, तो कहीं ना कहीं कहने का मतलब इस दुर्घटना को मानव खुद क्रिएट करता है, है ना। चलिए देख लेते हैं कि किस कारण ये सड़क दुर्घटना होती है। अत्यधिक तेज गति से गाड़ी चलाना, सबसे बड़ी बात जो मैंने अभी आपको बताई है, इतनी स्पीड में गाड़ियां चलाते हैं कि खुद को भी डर ही नहीं होता कि अगर गाड़ी हमारी स्लिप हो गई तो हम कितनी दूर जाकर गिरेंगे। ऐसे आपने एक्सीडेंट सुने होंगे, काफ़ी बार ऐसे एक्सीडेंट सुने होंगे कि एक्सीडेंट यहाँ हुआ है, गाड़ी स्लिप यहाँ हुई है और कई किलोमीटर दूर तक वो गाड़ी स्लिप होती हुई गई है। तो वो किस कारण होती है? गाड़ी बहुत ज़्यादा स्पीड में होती है, अत्यधिक तेज गाड़ी चलाना, ये सबसे बड़ा कारण होता है सड़क दुर्घटना का। नेक्स्ट आता है नशे में धुत होकर गाड़ी चलाना।
ये भी तो सबसे बड़ा कारण है। और आज की डेट में सबसे ज्यादा यही माना जाता है कि नशे में इतने ज्यादा धुत होते हैं कि नशे में खुद का तो आपा संभाला ही नहीं जाता है, है ना, तो गाड़ी को कैसे संभालेंगे। बट हाँ, ये बोलते हैं हम तो गाड़ी चला लेते हैं बढ़िया पीने के बाद भी, वो तो एक तुक्का होता है कि हाँ बस चला ही रहे हैं, वरना नशे में होने के बाद गाड़ी तो चलना बहुत दूर की बात, खुद को भी नहीं संभाला जाता है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है। ड्राइवर का ध्यान भटकना, ये भी हो जाता है ना, कभी कभी गाड़ी चला रहा है ड्राइवर, एकदम से ध्यान भटक गया, कहीं और नज़र चली गई, तो इसमें ध्यान बोलते हैं ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी, तो वो वाला केस यहाँ पर आ जाता है। ज़रा सा भी ध्यान हटा अगर ड्राइविंग करते हुए तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है सड़क दुर्घटना की। नेक्स्ट हो जाता है red light jumping. Red light है लेकिन फिर भी उसको क्रॉस करके भागते हैं, तो इधर से भी गाड़ी इधर से भी गाड़ी, ये भी सबसे ज़्यादा होता है, है ना। नेक्स्ट हो जाता है सीट बेल्ट और हेलमेट जैसी सुरक्षा उपकरणों से बचते हैं। सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं, सबसे बड़ा कारण क्या हो जाता है, सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं, सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं। हेलमेट, कितनी भी लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे होते हैं कुछ लोग, हमें हेलमेट लगाना पसंद नहीं है, लेकिन ये कितना बड़ा कारण बनता है ना सड़क दुर्घटना का। अगर सपोज कीजिए आपका एक्सीडेंट हो गया, ऐसा ना हो कभी इन फ्यूचर, बट मैं एक बात बता रही हूँ फॉर एग्जाम्पल के लिए कि आपका एक्सीडेंट हो जाता है कहीं पर है, और ज़रा सा छोटा मोटा था कि आपकी गाड़ी स्लिप हो गई और आप गिर गए, और आपने हेलमेट पहना होगा तो आपका सर बच गया ना। हेलमेट आपकी सेफ्टी करता है आपके सर की, ठीक है। और सबसे ज़्यादा ये जो सड़क दुर्घटना के केस होते हैं ये सर के ही चोट के केस होते हैं सारे। और आपने हेलमेट लगाया हुआ तो बच गया सर, हेलमेट नहीं लगाया हुआ तो सबसे पहले चोट सर में ही लगती है। तो ऐसी चीज़ों का यूज़ करो ना जो हमारी खुद की सेफ्टी के लिए, क्यों इन्हें इग्नोर करना भाई, हमारी सेफ्टी के लिए, किसी और की सेफ्टी थोड़ी ना होगी। ऐसा थोड़ी ना होगा हेलमेट मैंने लगाया है तो जो दूसरी गाड़ी पे मेरा फ्रेंड या कोई भी दूसरा व्यक्ति चल रहा है उसकी सेफ्टी होगी, आपकी खुद की सेफ्टी है, तो कृपया इसका ध्यान दें। सीट सीट बेल्ट लगाकर चले, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, लेन ड्राइविंग का पालन ना, लेन ड्राइविंग का पालन करना, ठीक है, इसका पालन करें। बहुत से लोग क्या करते हैं, इसका पालन नहीं करते हैं, पालन ना करना ये सबसे बड़ा कारण बन जाता है, ठीक है। गलत तरीके से ओवरटेक करना, सब गलत तरीके से ओवरटेक करना, ये भी तो एक सड़क दुर्घटना का ही एग्जाम्पल आ जाता है ना, गलत तरीके से। तो इसलिए ये हमारे कारण बन जाते हैं सड़क दुर्घटना के। अगर हम इसके बचाव की बात करें तो इन सभी चीज़ों को अगर ध्यान में आप रखते हैं तो क्या सड़क दुर्घटना हो सकती है? आप भी एकदम केयरफुली गाड़ी चलाएं, आपके पीछे जो है वो भी केयरफुली, यानी कि रोड पर चलने वाला हर एक व्यक्ति ध्यान से गाड़ी चलाए, गाड़ी के अलावा कहीं और ध्यान ही ना रखे, हेलमेट का यूज़ करे, सीट बेल्ट का यूज़ करे, ड्राइविंग बिल्कुल लाइन में करे। ऐसा नहीं है कि आपकी लाइन जाने वाली लेफ्ट हैंड पे और आप राइट हैंड से चल रहे हैं, राइट हैंड पे जबकि आने वाली लाइन है लेकिन आप जाने वाली का यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसा ना करें तो आप सड़क दुर्घटना से बच सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चल लेते हैं रेलवे। मैंने भी आपको बताया था रेलवे दुर्घटना, रेलवे दुर्घटना भी सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। क्या कारण हो जाता है उसमें?
क्या कारण हो जाता है रेलवे दुर्घटना में? जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि रेल का पटरी से उतर जाना, ये पटरी है, रेल चलती आ रही है, बट अचानक किसी ना किसी कारण से या फिर ड्राइवर का ध्यान भटकने से, ध्यान ना देने से किसी कारणवश इस रेल का यहाँ पर उतर जाना, तो क्या होगा, जितने भी इसके अंदर पैसेंजर होंगे वो तो सब, बट ऐसा नहीं होना चाहिए। रेल दुर्घटना भी हमारे इंडिया में, भारत में बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं, जिसका एक सबसे बड़ा उदाहरण है कि बालासोर के बहानागा बाजार में एक सड़क रेल दुर्घटना हुई थी, जिसमें कि काफ़ी लोगों का जान का भी जान की भी नुकसान हुआ था, जान को भी खोना पड़ा था, ठीक है, यानी कि काफ़ी लोगों का मृत्यु दर भी हमें देखने के लिए मिला था। ये सबसे बड़ा उदाहरण माना जाता है बालाशेर के। अब सुना होगा आपने बहनागा बाजार में यही हुआ था ना, क्या हो गया था उस टाइम पे, जो रेल थी वो अपनी पटरी से अपोजिट साइड में बदल गई थी, उतर गई थी, जिस कारण रेल दुर्घटना हो गई थी। रेल दुर्घटना के काफी सारे कारण हो जाते हैं। रेल दुर्घटना जरूरी नहीं है रेल पटरी से उतर गई तो ही रेल दुर्घटना है। क्या हो जाता है, ज्यादातर रेल में रात को लोग सफर करते हैं, तो उस टाइम पे चोर, छोटे छोटे चोर डकैत, छोटे भी नहीं मैं बड़े भी कह सकती हूँ, तो उस टाइम पे वो लोग आ जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा हाथापाई वाले केस भी बन जाता है, ठीक है। चोरी चकारी करना, अब चोरी करते समय पकड़े गए तो ऐसा तो नहीं है वो तुमसे माफ़ी मांगेगा, अपने बचाव के लिए कुछ भी कर सकता है ना चोर, ऐसा तो नहीं करता ना, गलती हो गई तो अगर ज़्यादा ही वो फंस गया है तो वो सॉरी बोलेगा, वरना अपनी सेफ्टी के लिए भागने के लिए वो पहले पूरी पूरी कोशिश करता है, ठीक है। तो वो भागते समय आपके ऊपर किसी भी तरीके से अटैक कर सकता है, सड़क दुर्घटना हो जाती है। काफ़ी सारी बार ऐसा हो जाता है कि ट्रेन आ रही होती है, रेल आ रही होती है, हम भाग के आते हैं तो ट्रेन चल जाती है, हम भागते हुए भी चढ़ने की कोशिश करते हैं, तो कई बार ऐसे केस होते हैं कि ट्रेन के और उसके पटरी के बीच में भी लोग आ जाते हैं, ऐसा भी कई बार होता है। सड़क रेल दुर्घटना में ऐसा भी होता है, खुद जो लोग सुसाइड करना चाहते हैं, सबसे ज़्यादा तो रेल का जो दुर्घटना मानी जाती है वो यही मानी जाती है, ट्रेन के आगे जाके खुद ही खड़े हो जाना। भाई ऐसा क्यों करना, एक ही तो तुम्हें जीवन मिला है तो ऐसा क्यों करना, जियो ना, जीवन हमारा जो है वो यही तो है, कभी कठिनाई है तो कभी खुशी है, तो दोनों चीज़ों में फेस करनी चाहिए ना। तो ऐसा मैं तो यही कहूँगी, ऐसा ना ही करें तो ही अच्छा है। तो मतलब समझ जाइए बस आप, ठीक है। और एक रेल दुर्घटना में ये भी हो जाता है कि काफ़ी सारे पैसेंजर रेल ट्रेन के ऊपर बैठ के जाना, ट्रेन के ऊपर बैठ के सफ़र करना ज़्यादा पसंद करते हैं, है ना। तो काफ़ी काफ़ी हैवी लाइनें कभी कभी क्या हो जाती है, लोग बाग उस ट्रेन से, ट्रेन पे बैठने के बाद उन लाइनों से टकरा जाते हैं, हैवी what की वो लाइन होती है जिससे कि वहीं ऑन the spot वो ख़त्म हो जाते हैं। तो काफ़ी सारी रेल दुर्घटनाएं हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो आप अपने क्वेश्चन में आ, आसानी से इस क्वेश्चन को बना के कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, हमारा ये आज का topic M P A double zero two का यहीं पर ही ख़त्म होता है। आज की क्लास यहीं पर ही फिनिश होती है। और I hope ये जितने भी मैंने आपको टॉपिक बताए हैं बहुत ही ईजी तरीके से बताए हैं, सिंपल भाषा में आपको मैंने ये बताए हैं और मुझे यकीन है कि आपको समझ भी आ ही चुके होंगे। Then इसके बाद आपके एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो मैं इतना कह रही हूँ कि आप इजीली कर सकते हैं बिल्कुल भी। अभी आपने मैंने आपको ये सारी यूनिट मैंने आपको अभी दिखाई, ऐसी कोई यूनिट लगी कि आप नहीं कर सकते हैं बिल्कुल भी। ये सारी चीज़ें हम डेली की देखते हैं, देखते नहीं है, सुनते हैं न्यूज़पेपरों में, फ़ोन में, सोशल मीडिया पर यही चीज़ें देखते हैं। आज वहाँ आग लगी, आज यहाँ ये हुआ, एक इमारत गिर गई, इस तरीके की चीज़ें ही तो हम न्यूज़ में देखते हैं ना। तो बहुत ही सिंपल तरीके से एग्जाम्पल के साथ आप अपना आंसर कवर कर सकते हैं। तो I hope मेरी क्लास आपको पसंद आई होगी। Thank you watching for my video. See you in last video, next video.